एक परीक्षा में Total मार्क्स 500 दिया हुआ है, ऑब्टेन्ड मार्क्स 425 है। मतलब Total मार्क्स 500 में से 425 अंक किसी विद्यार्थी को आया है, तो परसेंटेज निकालना है, इसका pratishat निकालना है। तो pratishat निकालने के लिए क्या करते हैं, जो प्राप्तांक होता है, जो ऑब्टेन्ड मार्क्स होता है, उसे ऊपर लिख देते हैं और Total मार्क्स को नीचे लिख देते हैं, ठीक है, और 100 से गुना कर देते हैं। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा और फाइव से फाइव एट जा फोर्टी और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी कि एट्टी फाइव परसेंट उस विद्यार्थी का प्राप्तांक हो गया।